हेलो गैस स्वागत आप सबका तो आज हम बात करेंगे सर्वोट एक पावर सिस्टम शेर की और इसका जो है मतलब की अधानी टोटल गेस के साथ यह कंपनी काम करती है अभी रिसेंटली वो न्यूज भी आई थी और क्या है इसकी खबर यह हम देख लेते हैं पूरा वीडियो के रिजल्ट कैसे आए उसके उपर विचरचा करेंगे है एडलान को देख सकते हैं कि 110 पर जाएगा यह एनरजी शेर और मतलब की इस रिपोर्ट की अगर बात करें अधानी के लिए भी काम करती है कंपनी और जैसे कि यहाँ पर देखे 10 तरीक की यह खबर रिपोर्ट है औ और एनरजी सेक्टर से जूड़ी कंपनी सर्वोटेक पावर सिस्टम ने वित्वर्ष 2023 चोथी तिमाही के नतीजे जारी कर दिये हैं तो इस तिमाही में जो है प्रोफिट 43 परसेंट घटकर यह इसका प्रोफिट घटा है 3.42 करोड रुपे रहा एक साल पहले कितना था 6 कर तो कितनी कमाई और खर्च यह आप देख सकते हैं कि सर्वोटेक पावर सिस्टम के शेर बाजार को दी जैनकारी में कहा कि तिमाही में आई जो है 136 करोड रुपे रही जबकि पिछले साल 119 करोड रुपे थी तो रेवेन्यू इसका बड़ा है तो इसको पॉजिटीव ही क करके अगर आपको रखना है तो खरिद कर भूलना है तो इस तरीके से भूल सकता है साल दो साल के लिए और मुझे इसा लग रहा है कि इसके अंदर अच्छे रिटर्न मिलने के संभावना हो सकती है क्योंकि कम्पनी काम क्या करती है वो भी आप यहाँ पर जरूर देखें च कम्पनी का प्रफिट जो है अच्छी करोड रूपय का असपास रहा ना 1.5 क्रोड के आसपास से बढ़ कर बारा करोड के आसपास रहा एक्चुली यह पिछले साल का था और यह साल का है और बड़ चौपनी क्या करती है यह जरू है कंपनी जो है इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए चार्जर बनाने के अलावा, मतलब की चार्जर भी बनाती है और चार्जर बनाने के अलावा सोलर एनरजी से जुड़े प्रोजेक में सक्रिय है और इसके सहियोगियों में गौतम अदानी समू की कमपनी अदानी टोटल गेस भी शामिल है इसके अभी अभी इसकी जो है मतलब कि कुछ दिन पहले रिन्यूस भी आई थी तब हम लग वो वीडियो भी शेर किया था और हाल अदानी टोटल एनरजी इमोबिलिटी लिमिटेड के लिए इलेक्रिक वेहिकल चार्जेस का कॉंट्रेक्ट हासिल किया है और इससे जो है दोनों कमपनीयों को फाइदा हो सकता है जैसे कि हमने बात की थी अदानी टोटल गेस के वीडियो के अंदर भी अब आगे के देखत पर भारत सरकार के विशेस फोकस से कमपनी को काफी फाइदा होने की उमीद है कमपनी हाल ही में अलग-अलग एनरजी से जुड़ी सरकारी कमपनियों ओडर हासिल करने में कामियाब रही है और आगामी तीमाहियों में ये प्रवरूती और बढ़ने की उमीद है मतलब कि इस और लोकसबा चुनाव नतीजों के बाद इस शेर में जोरदाल उच्छाल देखने को मिल सकता है ये भी न भूले यहां पर आप एक्सपर्ट का कहिना है कि और आगे देखे ऐसे शेर में किसी भी गिरावट को खरीदारी के आउसर के रूप में देखा जाना चाहिए इसलि अगर देखे तो अब आगे देखते हैं कि क्या है टार्गेट प्राइस तो सर्वोट एक शेर के टार्गेट प्राइस पर आनंद राठी के गणेस डोंग्रे ने कहा कि ये शेर निकट अवदी में टेंड रिवरसल दे सकता है क्योंकि इसने 65 रूप प्रती शेर पर एक मज करते हैं कि मीड टर्म में सर्वोट एक शेर की कीमत 110 रूपे प्रती शेर तक चूल सकती है मतलब तो यह इसकी पूरी की पूरी रिपोर्ट ही अब यहां पर इसका देख लेते हैं शुक्रवार के कारोबार की बात करें तो कितनी डिलेवरी उठी 64% के आसपास की डिलेवरी विचे गया और एटी पर के आसपास इसने कलोजिंग दी है यहां पर जो सपोर्ट दिखरा है एक तो जो है यहां पर सब्स Magy बीच के खड़ा है स्टॉक और आगे हम देखे वीकली चार्ट के उपर थोड़ा सा अगर दूर के सपोर्ट की बात करें तो वो जो दिख रहा है 70 रूपीज के आसपास का क्योंकि 70 रूपीज से लेकर 72 रूपीज जो है इस लेवल के आसपास ये वीकली चार्ट है ये एक-एक केंडल पूरे हफ़ते की केंडल है तो काफी वक्त यहाँ पर इसने भीताया है और इसके फंडामेटल जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि स्ट्रोंग हो सकते आने वाले क्वार्टर जैसे की एक्सपर्ट ने कहा कि अच्छे रह सकते है तो इस वज़े से ऐसा कई ना कई लग रहा है कि आने वाले समय में तेजी की पोसिबिलिटी हो सकती है अभी 83 रुपीज के आसपर्ट का प्राइस है 70 से 72 रुपीज के आसपर्ट इसको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है तो यहाँ पर मतलब की 10-12 रुपीज के आसपर्ट का रिस्क दिख रहा है वहाँ पर आप 70 से 72 रुपीज के आसपर्ट आप स्टोक लोस भी रख सकते हैं अगर आप खरीदते हैं तो अब यहाँ पर मंतली चार्ट की बात करें तो यहाँ पर अगर आप देखें 2022 में यह स्टोक जो है दस रुपे से भी कम था आठ रुपे कास पास था वहाँ से अब तक कि अगर बात करें तो मल्टी बिगर रिटर्ट इसने ओल्ड़ी दे चुका है अच्छी कासी तेजी आच चुकी है और मुझे यसा लग रहा है कि अगर थोड़े दिन यहाँ पर जैसे कि इसने एक बार यहाँ तक आया फिर यह कंसोरेशन हुआ फिर थोड़ी सी तेजी दिखाने की कोशिस की अभी वापस से थोड़ा सा कंसोरेशन हो रहा है तो अगर ब्रेक आउट दे देता है तो short term में इसके support और रेजिस्टर हम देखे है और long time की हम बात करेगे पहले तो short term में देखे तो जो support दिख रहा है एक तो 78 रूपीज का असमान का zon उसके बात देखे तो 74 और उसके बाद जो है 70 रूपीज का असमान का zon तो यह इसके नजदी की रिजिस्टन दिख रहे हैं, अगर इसके बाद 110 रुपे तक जानी की संभावना रह सकती है, जैसे की एक्सपर्ट ने अभी इस रिपोर्ट के अंदर कहा, लिकिन अगर 110 को पार करता है, तो यह इसके भी उपर जानी की संभावना इसकी रह सकती है, अगर इसके वीडियो में इतना ही अगर अच्छा लगा, तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, और सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को, और एक्स्टेंडर डिस्क अमल, जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी इटेट ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने